आज है 21 अगस्त 2021 और 21 अगस्त 2021 से करेंट परेस के जितने भी इंपोर्टेंट कुशिन मन सकते हैं सारे मैं आपके साथ डिसक्स करूँगा और हर कुशिन से रेलेटेट इंपोर्टेंट फैक्ट वी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो बहुत ज्यान से पर आपको सारी पीडियाप एक साथ मिल जाएंगी और टेलेग्राम गुरूप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिसक्स में दे दिया है तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलेग्राम गुरूप जोइन कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशिन है हाली में अक अक्ष्य ओर्जा दिवस यानि कि Renewable Energy Day Renewable Energy कौनसे इनर्जी अती है, दोस तरह की इनर्जी हुआ करते हैं एक Renewable Energy एक Non-renewable Energy तो जो Non-renewable Energy होती है वो नर्जी होती है जिसको आप लगातार यूज़ करते आ रहे हो जैसे पैट्रोल है, टीजल है ये non-renewable energy है यानि कि एक बार अगर आप इनको यूज कर लोगे उसके बाद ये खतम हो जाएंगे और ये क्या है? renewable energy यानि ये अक्षय ओरजा renewable energy कौन से होती है? जैसे solar energy है, wind energy है, water energy है इनको आप लगातार यूज करते रहे हैं, लेकिन ये कभी खतम नहीं होगी, तो अक्षय ओरजा दिवस हर साल बेस अगस्थ को बना जाता है, और क्यों मना जाता है? तो भारत में अक्षय ओरजा के बिकास और अपनाने के बारे में जागर्ता बढ़ाने के लिए हर साल बेस अगस्त को अक्षे ओर्जा दिबस मना जाता है अच्छा बेस अगस्त कोई दो और इंपोर्टेंट ये मना जाते है एक मना जाता है बिस्सुमक्षर दिबस मलेविया के काड़ों और इसको कैसे रोका जाए इसके बारे में जागुर्टा बढ़ाने के लिए बेस अगस्त कोई बिसमक्चत दिवस भी मना जाता है और बेस अगस्त कोई सदवाबना दिवस भी मना जाता है पूर प्रधानमंती राजिब गांदी की जैनती होती है बेस अगस्त को इसलिए बेस अगस्त को सदवावन दिवस मना जाता है और इस बार इनकी सततर मी जैनती मना गई तो ये तेन इंपोर्टेंट दे पीस अगस्त को मना जाते हैं तेनों को आप याद कर लेजिए अब ये इंपोर्टेंट दे वाला क्वेशन है तो वीडियो को पॉस कीजिए और अगस्त में अभी तक जितने भी इंपोर्टेंट दे में आपको अता है सारे बिल्कुल सिक्वेंस में आप ममेंट वॉक्स में लिखिए अच्छा आज किस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं 40 या लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है helpful लगता है तब आप इस वीडियो को लाइक और सेर जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ डेली मौनिंग मोट कर सबसे पहले अपने लेक टार्गेट पिक्स करो चाहे चोटा ही टार्गेट पिक्स करो लेकिन डेली मौनिंग मोट कर सबसे पहले अपने लेक टार्गेट पिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टार्गेट को अचेब करने में लगा दो आपकी life automatically अच्छी हो जाएगी next question है हाली में किस देश में online गोपनीता कानून पारित किया गया है तो अभी chain में online गोपनीता कानून पारित किया गया है तो इस question का check options है यह अब यह क्या है online गोपनीता कानून तो जो private company and data को collect करती है उसको रोकने के लिए चीन ने यह online गोपनीता कानून पारित किया है और अभी चाइना ने तीन बच्चों की नीती को भी लागो किया है अब चाइना तो यह है map में चाइना, चाइना की capital है बीजिंग, चाइना की currency है रेन मिन भी और चाइना के एक कच्रे के उत्पादन में सबसे बड़ा देश है चाइना, ध्यान रखना एक कच्रे के उत्पादन में चाइना नमबर वन पे है और प्लास्टिक कच्रे के मामले में अमेरिका नमबर वन पे है तो दोनों आयाद रखी प्लास्टिक कच्रे की पूचह जाए तो अमेरिका, एक कच्रे की पूचह जाए तो चायना, अभी एक high speed manglet का सफलता पूरवक परिछट चायना ने किया था, और वेई डोव नाम का navigation satellite भी सफलता पूरवक चायना ने लाउंज किया था, हाली में कुस ने भारत में नकली खुबिसीद bah çok पर अब विंठर्व परने की स्थाय। के प्रजेंट टैम पे हैड कौन है टेड्रोस अधानूम गेबेरियस ने शुशन है हाले में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस सहर का नाम बदल कर हरी गड़ करने के लिए पंचैत बूड की बैठक में प्रस्ताव रखा तो अब अलेगड का नाम बदल के हरी गड़ करने के लि और लकनो किस नदी की किनारे श्तेत है गोमती नदी किनारे श्तेत है उत्तर प्रदेश के चीप निष्ट है योगी आजतना उत्तर प्रदेश की गवर्नर है आनंदी बेन पतेल उत्तर प्रदेश का राजकी पसु है बारा सेंगा उत्तर प्रदेश का राजकी पच्छी है सारस ये क्रोच, राजकी पुस्प है, पलास और राजकी ब्रच है, असोक का ब्रच अच्छा उत्तर प्रदेश में भी बाल सरमिक विद्या यूजना शुरू हुई नबेन रोजगार छत्रे यूजना उत्तर प्रदेश में शुरू हुई कारा नमक चावल महुत सब उत्तर प्रदेश में बनाया गया और उत्तर प्रदेश में भी मंडुआडी रिल्विश्टेशन का नाम बदल के बनारस रिल्विश्टेशन किया गया है अच्छा उत्तर प्रदेश में दुद्वा नेशनल पार्क है, कतर्निया घाट वाइल डाइब सेंचुरी है, पेली भी टाइगर रिजर्ब है और चंद्र प्रभान नेशनल पार्क भी उत्तर प्रदेश में है अच्छा उत्तर प्रदेश के गुरकपुर में अभी एक सैनिक स्कूल की आदरसल रखी गई ये उत्तर प्रदेश का पांचमा सैनिक स्कूल होगा उत्तर प्रदेश में अभ्यूद है योजना चल रही है जिसके तहरे चात्रों को मुप्त में कोचिंग दी जाती है अच्छा उत्तरपदेश के जो पिलक हुआ जगह है हापोड में वहाँ पे DRDO ने Fire Safety Training Center शुरू किया है पिलक हुआ कुमार विस्त्वास का गाउं है पिलक हुआ वहाँ पे DRDO ने Fire Safety Training Center शुरू किया है next question है हाले में ओम नाम बियार का निधन हुआ है वे कौन थे तो ओम नाम बियार ये Athletics Coach थे और अभी इनका निधन हुआ है तो इस Question का B Options है पेटी उसा की ये Coach थे ये थे ओम नाम बियार और इनका अभी निधन हुआ है next question हाले में अपूर्व चंत्रा को किस मंत्राले में सच्चिब निउक्त किया गया है तो अभी सूचना अभम प्रसारण मंत्राले में सच्चिब की रूप में अपूर्व चंत्रा को अपूर्व चंत्रा को अपूर्व किया गया है तो इस Question का B Options है ये 1988 बैच के I.S. अधिकारी हैं और महरास्ट केडर के हैं इनी को अभी सूचना अभम प्रसारण मंत्राले में सच्चिब की रूप में अपूर्व चंत्रा को अपूर्व किया है प्रसिचक होंगे उनको 25,000 रुपए प्रतिमां दिये जाएंगे ये 25,000 रुपए कच्चे माल को खरीदने के लिए और इनको ट्रेनिंग देने के लिए होंगे तो ये है कारखंडर रियोजना इसका अनावरड जम्भू कस्मीर में किया गया है किस देश की नौसिना के साथ भारती नौसिना ने दक्चिट चेंज सागर में अभ्यास किया है तो अभी बियतनाम की नौसिना के साथ भारती नौसिना ने दक्चिट चेंज सागर में अभ्यास किया तो इस कुछ उनका बे आप्शन सही है अब बियतनाम तो यह है मैप में ब नेक शुशन है हाली में देश के पहले स्मॉक टावर का उद्गाटन कहां किया जाएगा तो अभी दिल्ली में कनोट प्लेस में बाबा खड़क सिंग मार्क पर देश के पहले स्मॉक टावर का उद्गाटन किया जाएगा तो इसकुशन का से ओप्सिंस आई है और दिल्ली के चीप मिश्टर अर्बिंद केजरीवाल इसका उद्गाटन करेंगे इसकी जो कैपिसिटी है वो 1000 क्यूबिक मीटर एर कूप पर सेकंड प्योर करने की है नए क्यूशन है हाले में इसमाइल साबरी याकूप किस देश के नए प्रतानमंतरी बने है अब मलेशिया तो ये है मैप में मलेशिया मलेशिया की कैपिटल है कौलालंपूर मलेशिया की करनसी क्या है मलेशियन रेगट और मलेशिया के अब नए प्रतानमंतरी तो यही बन गए है इसमाइल साबरी याकूप नेक्स कुशन है किस देश की प्रसिद अबिनेत्री किम मिन क्यूं का निधन हुआ है तो किम मिन क्यूं ये साउथ कुरिया की प्रसिद अबिनेत्री थी और अभी इनका निधन हो गया तो इसकुशन का C options है यह थी किम मिन क्यूंग यह साउथ कुरिया की एक famous actress थी और अभी इनका निदान हुआ है नेक शुशन है किस प्रदेश में कपड़ा मंतराले ने लोक और जनजाती कला चित्रों पर अंतरास्टी प्रदरसनी का उद्गाटन किया तो अभी दिल्ली में कपड़ा मंतराले ने लोक और जनजाती कला चित्रों पर एक अंतरास्टी प्रदरसनी जिसका नाम है रीतियों स से कलाकरतियों तक का सफर इसका ओद गाटन किया है तो इस question का बे options आई है next question है हाली में सांती लाल जैन किस bank के नए MDNC यो नियोक दुए है तो अभी Indian bank के नए MDNC यो पॉइंट हुए सांती लाल जैन तो इस question का हाली में रिपोर्ट के अनुसार crypto अपनाने के मामले में दुनिया का दूसरा देश कौन सा है तो अभी एक report आई है इसके according cryptocurrency को अपनाने के मामले में बियतनाम पहले नमबर पे है और दूसरे नमबर पे है अपना देश भारत तो इस question का बे options आई है ब्लॉग चेन डेटा प्लेटफोर्म चैनल एसस द्वारा 2021 का global crypto adoption index जारी किया गया इस index के में बियतनाम पहले नमबर पे है और अपना देश भारत दूसरे नमबर पे है next question है हाली में केंडरी मंत्री मंडल ने किस देश के साथ आपदा प्रबंधन के छेत्र में साजदारी करने की बहां देश, बांगलादेश तो यह के प्रजेंट टैम पे प्रेसिडेंट कौन है अब्दुल्ला हमिद अच्छा बंगलादेश ने अपना खुद का जोग जोग नाम का सूशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाया है और इंडिया और बंगलादेश की बीच में कौन सी एकसाइज होती है तो इंडिया और के राश्टपती का चुनाव जीता है के डे हिस्चिले माने यानि किस कुशिन का बे ओप्सन सही था और लगबग सभी स्ट्रेंट ने सकांसा सही दिया मुश्ट के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो क्यूंकि जो चीज़ें आप लिख अब आपके लिए आज को कुशिन है हाले में किस राज सरकार ने सब्द गूरक धंदा के इस्तेमाल पर प्रतिभंद लगाया है चार ओप्सन दिए गए हैं इनमें से आपको अपना आंसर बताना है और इसके अलाबा हम हमारे फेसुक पेज़ पर प्रीबियस एर कोशिन ड कोई प्रॉलम है तो आप इंस्टाग्राम पे इंद्रेश रसी अगरी सार्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट कोई भी कन्फूजन बिदाउट एनी हजी टेशन डिस्कूस कर सकते हैं अच्छा आज किस वीडियो का टार्गेट जरू याद रखन तो ये था आज का मार करेंटरफेस का वीडियो, आपको ये वीडियो कैसा लगा, प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना, और अगर अभी तक भी आपने वारे इस चैनल को सब्सक्राब नहीं किया है, तो इसे आप सब्सक्राब जरू कर लेजिए, आपको इस चैनल से ये था आपने एक रबाघए और ये केरह भी आज से आइचाबियो का ओनातना, प्लेज का जरू कर सकते हैं और भी आजू है, तो ये जरा आपने, तो रहन के समय कौने वारे बाड़ू का फ्लेदित, तो ये तो इपनाना, पीक्समर के लिद्ट बड़ू का जरूतना